दुनिया में ऐसे बहुत से देश हैं जहां खुबसूरत जहरने हैं तो कहीं नदिया तो कहीं प्रकृती की सुन्दरता से भरपूर जंगल लेकिन इस दुनिया का एक हिस्सा ऐसा भी है जहां दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान मौझूद है यह जगह कहीं और नहीं बलकि उत्तरी अफरीका है जहां चारों तरफ अपनी बाहें फैलाए सहारा रेगिस्तान खड़ा है सहरा रेगिस्तान या मरुस्थल का नाम तो आपने सुना ही होगा ये भी जानते ही होगे कि ये दुनिया का सबसे बड़ा और गर्म मरुस्थल है ऐसे में अगर भारत की बात करें तो यहां थार रेगिस्तान सबसे बड़ा है लेकिन सहारा रेगिस्तान के आगे यह छोटा लगता है बात अगर सहारा रेगिस्तान की करें तो सहारा नाम अर्बी शब्द सहारा से लिया गया है जिसका अर्थ मरुस्थल होता है सहारा रेगिस्तान की लंबाई 4800 किलोमेटर और इसकी चोड़ाई अठारा सो किलोमेटर है शेतरफल में ये रिगिस्तान भारत की शेतरफल के दोगुने से भी अधिक है आपको जानकर हैरानी होगी कि सहारा मरुस्थल दस देसों में फैला हुआ है जिसमें माली, मरुको, मेरितानिया, अलजीरिया, ट्यूनिशिया, लीबिया, नाइजर, चाड, सुडान और मित्स जैसे देश शामिल है आपको ये भी बता दे कि सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा और गर्म मरुस्थल है दूसरे रेगिस्तान की तरह सहारा में भी दिन के समय भयंकर गर्मी पड़ती है और यहां बिल्कुल भी सरदी नहीं पड़ती हलाकि साल 2016 में यहां पर बरबारी जरूर हुई थी जिसने सभी को हैरान कर दिया था ऐसे में जब एक्सपर्ट्स ने इसके पीछे की वजह जाननी चाही तो पता चला कि रेगिस्तान के पास से स्थित एटलस परवत की तलहटी के तापमान सामाने से 10 से 15 डिग्री नीचे चला गया था जिसकी वजह से उचाई पर कम दाप का केंदर उत्पन हो गया जिसके कारण हवा नीचे की तरफ आई और बरबारी जैसी स्थिती पैदा हो गई सहारा मरुस्थल में कई रेट के टीले हैं जिनकी उचाई 200 मीटर तक है रेगिस्तान का उच्चतम बिंदू माउंट कुसी है जिसकी उचाई 3415 मीटर है आपको जानकर हैरानी होगी कि एक जमाने में सहारा रेगिस्तान कभी हरा भरा हुआ करता था पेड़ पौधे, जंगली जानवर और इंसान भी इस जगह पर रहा करते थे लेकिन लगातार हर्याली घटते रहने के कारण लगबग 25 सु साल पहले ये जगह दुनिया के सबसे बड़े मरुस्तल में बदल गई जिसे सहारा रेगिस्तान कहा जाता है सहारा रेगिस्तान की ऐसी कई बाते हैं जो आपको चौका देंगी ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल सौथ ब्लोक डिजिटल को जरूर सबस्ट्राइब करें और देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से अपडेटेड रहें